हेलो दोस्तों नमस्कार। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि टिप्स हैं ये ट्रिक्स है। अगर dream11 में पैसा कमाना है तो ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए। अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं dream11 में इन्वेस्टमेंट करके 100, 200, 50, 30 रुपया, 40 रुपया या 100, 200, 300 रुपया रोज़ निकालना चाहते हैं, एक प्रकार से कह सकते हैं दिहाड़ी के रूप में उसको निकालना चाहते हैं, तो ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा, ये यहाँ पे हम समझाएंगे आपको, ये मोबाइल है, दोनों पे समझाएंगे कैसे आपको यहाँ पे क्या करना है, सब कुछ आपको यहाँ पे एकदम डिटेल के साथ में बताने वाला हूँ कैसे। देखिए यहाँ पे सबसे पहले रिक्वेस्ट करेंगे कि अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मत करिएगा, पूरी वीडियो देख लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तब आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वरना अनसब्सक्राइब मार दीजिएगा। सब्सक्राइब किए होंगे तब भी अनसब्सक्राइब आप कर दीजिएगा, पूरी वीडियो देख लीजिएगा पर ठीक। चलिए यहाँ पे हम समझाते हैं। अब यहाँ पे देखिए कितने प्रकार के यहाँ पे मेगा चलते हैं। यहाँ पे एक तो देखिए बहुत लोगों के मन में सवाल था कि ये हमें बताइए, ये हमें बताइए कैसे होता है, ठीक। अब पहला क्या होता है, मेगा लीग होती है। पहला क्या होता है, मेगा लीग, इसको बोलते हैं मेगा लीग। मेगा लीग में क्या होता है कि जहाँ पे मेगा लीग में क्या होता है, जहाँ पे डेढ़ करोड़ लोग हैं, डेढ़ करोड़ लोग हों या एक करोड़ लोग हों या दस लाख लोग हों, या यहाँ पे करोड़ों में होते हैं। यहाँ पे कुल मिला के कह सकते हैं मेगा लीग में करोड़ों पे होते हैं। अब करोड़ों में आपकी टीम कितनी होंगी, बीस होंगी, मैक्सिमम टीम आपकी बीस होंगी या एक होगी या दो होगी। तो करोड़ों में एक नंबर में आने में बड़ा मुश्किल काम है, मतलब मुश्किल कह सकते हैं, बहुत ही मुश्किल काम है। ये किस्मत अगर आपकी साथ देगी तब आप एक नंबर पे आ जाएंगे, तो करोड़ों की टीम में एक नंबर पे आने में बड़ा मुश्किल काम होता है दोस्तों, करोड़ों में एक नंबर पे आने में बड़ा मुश्किल काम होता है। अब यहाँ पे दूसरी जो होती है लीग, वो होती है ग्रैंड लीग। अब ग्रैंड लीग में क्या होता है, जहाँ पे जैसे यहाँ पे आप सौ लोग हों, सौ के ऊपर मान लीजिए हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, ऐसे ये होती है ग्रैंड लीग। जहाँ पे ग्रैंड लीग, तो ग्रैंड लीग में चांसेस होते हैं आपको यहाँ पे आ जाते हैं, कोई कभी ये ग्रैंड लीग आप जीत जाते हैं, पर बहुत बहुत मुश्किल चांसेस है। यहाँ पे मान चलिए अगर तीस हज़ार लोग हैं या एक लाख लोग हैं, तो एक लाखों में, एक लाख में आपकी एक टीम है या बीस टीम है, तो वो एक टीम आनी चाहिए नंबर वन रैंक में, तब आप जा करके वहाँ पे अच्छी खासी अर्निंग कर पाएंगे। एक हो गया मेगा लीग, एक हो गया ग्रैंड लीग, दोनों लीग आपकी समझ में आ गई। मेगा लीग में उनचास रुपये की एंट्री ज़्यादा फेमस है, एक उनतालीस रुपये की एंट्री ज़्यादा फेमस dream11 में, एक तैंतीस रुपये की एंट्री फेमस है। ग्रैंड, अब यहाँ पे मैं दिखाऊं ग्रैंड लीग किसे बोलते हैं। मेगा लीग तो अब मेगा लीग का एग्जाम्पल दिखाऊंगा, ग्रैंड लीग एक और होता है वो भी समझ लेते हैं, फिर तीनों के एग्जाम्पल यहाँ पे दिखाएंगे। एक होता है स्मॉल लीग। स्मॉल लीग में क्या होता है, बारह रुपये की एंट्री मिल जाती है, तीन हज़ार रुपये की एंट्री मिल जाती है, चार हज़ार रुपये की एंट्री मिल जाती है। पर इसमें क्या है, तीन से चार मेंबर्स होते हैं या पाँच से दस मेंबर होते हैं, दस से पंद्रह मेंबर ले लीजिए या बीस से पच्चीस मेंबर ले लीजिए या हेड टू हेड ले लीजिए, मतलब हेड टू हेड केवल दो टीम होंगी इसमें। तो ये स्मॉल लीग हो गया। तो मेगा लीग आप समझ गए, ग्रैंड लीग आप समझ गए, स्मॉल लीग आप समझ गए, क्लियर।
अब हम चलेंगे, आपको एग्जाम्पल दिखाएंगे मोबाइल पे मेगा लीग क्या है, ग्रैंड लीग क्या है, स्मॉल लीग क्या है, बिल्कुल बारीकी से समझेंगे, धीरे धीरे समझेंगे। अब यहाँ पे dream11 हमने ओपन किया। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का, यहाँ पे क्लोज करेंगे, यहाँ पे हम करते हैं इसको क्लोज, we upcoming match, इसको बैक करते हैं। बैक करने के बाद यहाँ पे हम करते हैं इसको क्लोज, ठीक। अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा dream11 का। हमने dream11 पे क्लिक किया। अब यहाँ पे हम आपको समझाएंगे कि लखनऊ वर्सेस, यहाँ पे जैसे यहाँ पे देख सकते हैं एमआई वर्सेस पंजाब का एक मैच होने वाला, अभी जस्ट तीन घंटे तिरपन बाद होगा। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद जैसे क्लिक किया, अब यहाँ पे देख सकते हैं एक उनचास रुपये की एंट्री हो तो फर्स्ट प्राइज कितना है, दो करोड़ रुपया। जो उनचास रुपये की एंट्री है वो फर्स्ट प्राइज है दो करोड़ रुपया, मतलब यहाँ पे आपको ये मे, मेगा लीग है। उसी प्रकार से देखिए उनतालीस रुपये की एंट्री एक करोड़ प्राइज, ये भी आपकी मेगा लीग है। अब बारह रुपये की एंट्री कितने लोग हैं, दो लोग हैं, हेड नहीं चार स्पोर्ट्स, चार मेंबर इसमें खेल रहे हैं। यह है स्मॉल लीग, जहाँ पे चार मेंबर खोल ले, यह है स्मॉल लीग। इसके बाद सत्रह रुपये की एंट्री तीन मेंबर खेल रहे हैं, यह है स्मॉल लीग। उन्नीस रुपये की एंट्री चार मेंबर खेल रहे हैं, यह है स्मॉल लीग। एक सौ बहत्तर रुपये की एंट्री चार मेंबर खेल रहे हैं, यह है स्मॉल लीग। एक सौ पच्चीस रुपये की एंट्री तीन मेंबर खेल रहे हैं, यह स्मॉल लीग। एक सौ पचहत्तर रुपये की एंट्री दो मेंबर खेल रहे हैं, यह है स्मॉल लीग। तो ये सारी स्मॉल लीग हैं। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे एंट्री भी मिल जाती हैं, बहुत सारी एंट्रियाँ देख सकते हैं। यहाँ पे दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की एंट्री लेंगे, ये भी स्मॉल लीग। नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की एंट्री तीन लोग खेल रहे हैं, फर्स्ट रैंक आने पर छब्बीस हज़ार, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, एक सौ इक्कीस लोग खेल रहे हैं। ये है ग्रैंड लीग, स्मॉल लीग ही बोल सकते हैं इसको, ग्रैंड लीग नहीं बोलते, स्मॉल लीग ये है, ग्रैंड लीग नहीं, ठीक। इस प्रकार से यहाँ पे तीन सौ हज़ार तक की स्मॉल लीग होती है, उसके ऊपर ग्रैंड लीग, ठीक। अब यहाँ पे आपने समझ लिया कि स्मॉल लीग ग्रैंड लीग क्या है, ठीक। अब देखिए आपको खेलना क्या चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। अब यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं, जैसे यहाँ पे आप खेल रहे हैं head to head, mega league में सौ दो सौ नहीं करोड़ों जीतेंगे, ग्रैंड लीग में लाखों जीतेंगे, पर यहाँ पे स्मॉल लीग में अपना खर्चा पानी आप निकाल सकते हैं, खर्चा पानी अपना निकाल सकते हैं रोज का, पान मसाला पुकार। अगर ज़्यादा दिमाग की है, ज़्यादा आपने सीख लिया है तो अच्छा खासा पैसा स्मॉल लीग से ही कमा सकते हैं। जो लोग कमा रहे हैं करोड़ों रुपया वो स्मॉल लीग से ही कमा रहे हैं, पर अभी आपको सीखना है तो खर्चा पानी निकालना है, बस घर का खर्चा पानी निकालना है। धीरे धीरे जब आप सीखते चले जाएंगे, एक्सपर्ट हो जाएंगे चीज़ों में, तब आप वहाँ पे अच्छा खासा पैसा लगा करके अच्छी खासी अर्निंग कर पाएंगे। पर अभी यहाँ पे दो चीज़ें, जैसे head to head, head to head आपको नहीं खेलना चाहिए। क्यों नहीं खेलना चाहिए उसकी मैं बात करूंगा। जैसे हेड टू हेड में एक एंट्री यहाँ पे देख सकते हैं, लेते हैं, ठीक। अब यहाँ पे हेड टू हेड में आते हैं, जैसे एक छोटी एंट्री आपको लेके दिखाते हैं हेड टू हेड। अब यहाँ पे देखते हैं हेड टू हेड में ये एंट्री है, ये थोड़ा आपको ध्यान से समझना होगा। मैं आपको बता रहा था, जैसे आपने यहाँ पे चालीस, तो आपने अगर सौ कॉन्टेस्ट जीते चार हज़ार रुपया हुआ, ठीक है आपका। अगर आप यहीं पर सौ में अगर मान लीजिए पचास आप जीत जाते, पचास परसेंट जीत जाते तो कितना होता, दो हज़ार रुपया होता।
मतलब आपने अगर 100 कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए, अगर आपने जीते 50 कॉन्टेस्ट जीते, आधे हार गए आधे जीत गए, तब भी आपको यहाँ पे कितना मिलेगा, 2000 रुपया। आपने कितना रुपया लगाया था, 1200 रुपया लगाया था, तो 1200 में आपको मिल रहा 2000 रुपया। तो कहने का मतलब है जब भी आप स्मॉल लीग खेलें तो 4 मतलब हेड टू हेड ना खेलें, हेड टू हेड ना खेलें, 3 की ले सकते हैं, 3 मेंबर वाली ले सकते हैं, 4 5 6, और ज़्यादा मेंबर में भी ना जाएं वरना आप जीतेंगे नहीं, क्योंकि पॉइंट का मसला होता है वहाँ पे। अगर एक भी पॉइंट से आप पीछे रह गए तो आप वहाँ पे नहीं जीत पाएंगे। जैसे यहाँ पे कम से कम 4, जैसे यहाँ पे 19 रुपये की एंट्री, 4 मेंबर्स हैं, छाछठ रुपया मिलेगा। तो ये, ये वाली एंट्री ज़्यादा सही रहती है। 19 रुपये की एंट्री लो, 4 मेंबर, छाछठ रुपया मिलेगा। अगर आपके अच्छे पॉइंट आ गए तो आप अच्छा खासा पैसा आप यहाँ से निकाल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक। उसके बाद यहाँ पे हमने देख सकते हैं ये हो गया। अब यहाँ पे वही बात करते हैं फिर से, ठीक। अब यहाँ पे स्मॉल लीग, अब यहाँ पे बात करेंगे स्मॉल लीग की, वही बात है स्मॉल लीग की। तो स्मॉल लीग में आपको कितने मेंबर्स खेलने हैं, 3 से या 4 मेंबर्स वाली लीग खेलनी है, ना कि हेड टू हेड वाली लीग नहीं खेलनी। हेड टू हेड वाली लीग में अगर आप जीत भी जाते हैं, जीतने के चांसेस कम रहते हैं, वैसे आप जीत भी जाते हैं तो आपको वहाँ पे उतना प्रॉफिट नहीं मिल पाता है। कम से कम हेड टू हेड में आपको 80 से 90% विन करना होगा, तभी आप यहाँ पे विनिंग जोन में रहेंगे। अगर आप यहाँ पे 30 से 40% भी विन कर लेते हो तो आपका जो पैसा है वो वापस हो जाएगा, जो आपका पैसा है वो वापस हो जाएगा। अब यहाँ पे जो मैं आपको ट्रिक बताने जा रहा हूँ वो ध्यान से समझना है आपको, ठीक। कैसे पैसा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना होता है, ये सबसे बड़ा बहुत बहुत बड़ा रूल है। अगर आप ये सीख लेंगे तो आप ज़िंदगी में कभी लॉस नहीं होने वाला आपका, मैं आपको गारंटी देता हूँ। कैसे, कौन सा रूल है, क्या रूल है, वो अभी इस वीडियो में जानेंगे, ठीक। अब देखो, अगर आपके पास जैसे आप यहाँ पे दस हज़ार की सैल, दस हज़ार के काम कर रहे हैं, मतलब दस हज़ार सैलरी है आपकी, ठीक। यहाँ पे दस हज़ार की सैलरी है आपकी, ठीक। अगर आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं तो आपकी अगर दस हज़ार रुपये की सैलरी है, दस हज़ार सैलरी है आपकी, तो आपको क्या करना है, अब यहाँ पे आपको वही पैसा रहा। अगर ये मंत्र समझिए आप, ये मंत्र समझ लीजिए, मैं मंत्र आपको दे रहा हूँ, कोई नहीं सिखाता यूट्यूब पर, ठीक। तो ये मंत्र ये है कि अगर आपकी दस हज़ार सैलरी, तो उसमें मान चलिए आठ हज़ार रुपया खर्चा हो जाता है आपका, या सेविंग करते हैं नौ हज़ार रुपया, मान चलिए बचा दो हज़ार रुपया, दो हज़ार एक रुपये में खर्चा, आप एक हज़ार रुपये खर्चा चला ले रहे हैं, अब आपके पास बचा एक हज़ार रुपया। तो अगर आप एक हज़ार रुपया ये हारना चाहते हैं, मतलब आप जीतने जीतने की तो कोई लिमिट नहीं होती, जितना जितना आप जीत पाएँ उतनी ठीक है, 1 करोड़ 2 करोड़, पर अगर एक हारने की लिमिट बांधनी पड़ेगी आपको, हारने की एक लिमिट है, जीतने की कोई लिमिट नहीं। तो हारने की आपको एक लिमिट है कि आप एक महीने में कितना रुपया हार सकते हैं, ये आपको पहले समझना होगा, पहले आपको ये तय करना होगा, तभी आप यहाँ पे मैच खेलना स्टार्ट करना है आपको। ये बात नोट करिए। अगर आप 1000 हार रहे हैं महीने का, ठीक, तो आपने अगर मई में 1000 रुपया आपने डाला, अगर मई में आपने 1000 रुपया वो हार गए तो आपको मई भर पैसा नहीं डालना है।
समझ गए? मई में एक रुपया आपको नहीं ऐड करना। उसके बाद क्या करना है, जून में, मई में जून आएगा, फिर जून में एक हज़ार रुपया आप डालिए, ठीक। अब यहाँ पे अगर फिर एक हज़ार रुपया आप हार गए हैं, फिर आपको पैसा नहीं डालना मई जून, उसके बाद जुलाई में आ जाना है। इस प्रकार से आपको काम करते रहना है। अगर आप पैसा वहाँ पे बार बार डालेंगे अपना कवर करने के चक्कर में, हो सकता है आपका ज़्यादा नुकसान हो जाए। तो एक हज़ार डालो, सही से खेलो। अब सही से कैसे खेलना, अब इसी हज़ार रुपये का जो यूज कर पाते हैं वो इसी हज़ार रुपये से एक लाख बना लेते हैं, दो लाख बना लेते हैं। जिनको यूज करने की तरीका नहीं पता वो नहीं बना पाएंगे। कैसे, वो भी समझेंगे। अब यहाँ पे देखो कैसे सिस्टम से समझो, सारी चीज़ें समझोगे तब समझ पाओगे। अब एक हज़ार रुपये का है, ठीक, आपके पास एक हज़ार रुपये इनकम, मतलब आपके पास एक हज़ार रुपये वॉलेट में है, ठीक। अब आपको करना क्या है यहाँ पे, जैसे एक हज़ार रुपये आपके वॉलेट में हो तो करना क्या, अब यहाँ पे हमें इससे इसका जो पैसा है एक मैच में कितना पैसा लगाना ये आपको डिसाइड करना। कम से कम दस मैच आपको इससे खेलने, कितने मैच, दस मैच। एक मैच में सौ रुपया डालो, क्या करोगे, जो भी एक मैच, जैसे यहाँ पे जो भी मैच हो रहा है उसमें बारह बारह रुपए की एंट्री ले लो आप, ऐसे ऐसे बारह बारह रुपए के बारह बारह अट्ठे छियानबे जो भी होता हो, उसी प्रकार से आठ या नौ एंट्री आपको मिल जानी, पाँच छः एंट्री मिल जाएंगी सौ रुपये में। तो बारह पंचे सौ, ऐसे बारह पंचे सात, बारह छः बहत्तर, यही पाँच छः सात आठ एंट्री आपको मिल जाएंगी आराम से, ठीक। तो आपको सौ रुपये में केवल वहीं आठ एंट्री लेना है, क्योंकि अगर आप एक हज़ार रुपया एक बार में लगा देंगे, अगर वो पैसा पूरा हार गए दोबारा क्या करेंगे, आपके पास कुछ बचेगा नहीं खेलने का। तो जल्दबाजी ना करें कि आज जीत लेंगे, आज जीत लेंगे, अभी जीत लेंगे, तुरंत जीत लेंगे, करोड़पति बन-। जल्दबाजी आपको करना ही नहीं है। जल्दबाजी करेंगे तो आप बहुत पछताएंगे। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे सौ जिसे दस मैच खेलने, एक हज़ार रुपये में आपको कितने दस मैच टोटल खेलने हैं, ठीक। अब मान चलो एक मैच में हारोगे, दो मैच में हारोगे, तीन मैच में हारोगे, चार मैच में हारोगे, ऐसा नहीं कि हर मैच में हारोगे। अगर आपके पास नॉलेज है, स्किल है, दिमाग का यूज कर रहे हो, अच्छे से टीम बना रहे हो, अच्छी टीम बना रहे हो, पिच रिपोर्ट के बारे में पता है, टॉस कौन जीत रहा है वो भी पता है, कौन टीम जीत रही उसके फेवर में जा रहे हो, तो आप हारोगे नहीं। सीख करके जीतोगे तो हारोगे नहीं। अगर मान लो ऐसा नहीं कि आप भगवान तो हो नहीं कि आप हारोगे ही नहीं, दस में से दसों मैच जीतोगे। तो यहाँ पे अगर दो मैच हारोगे, तीन मैच हारोगे, चार मैच हारोगे, छः मैच तो जीतोगे, छः मैच में ही आपका प्रॉफिट छुपा है। ऐसा नहीं कि आप छः ही मैच नहीं जीतोगे। तो ये होता है लॉजिक। अगर आप इस लॉजिक से खेलेंगे भाई तो कभी भी आपका लॉस नहीं होने वाला है। छोटे इन्वेस्टर की बात कर रहा हूँ, बड़े जो हैं तो अपना अपने हिसाब से खेलें, उनसे भैया कोई उनके पास बहुत पैसा होता है। जो बेचारे अभी स्टार्ट कर रहे हैं, खेल रहे हैं, उनके लिए जो खर्चा पानी अपना निकालना चाहते हैं इस आईपीएल में, तो इनके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रही होगी। और हाँ, आपके मन में अगर कोई सुझाव या कमेंट है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। आपके कमेंट का रिप्लाई यहाँ पे बहुत फास्ट तरीके से दिया जाता है। और कुछ भी नहीं समझ में आया यहाँ पे जो मैंने समझाने की कोशिश की, अगर कुछ भी अगर इधर, इधर समझ नहीं आया तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, bye bye, love you all YouTube family.